नमस्का मित्रों स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है नीचर इंवार्मेंट एंड गार्डनिंग और मैं हूँ आपका दोस्थ भुवन तो आज हम बात करेंगे इस बेहर ही खूबसूरत फ्लावर के प्लांट की जिसका नाम है एमरिलीस तो आप द पूरे के पूरा गुच्छा यहां पर आपको नजार आएगा देखिए कितने-कितने बड़े फ्लावर्स आपको यहां पर दिखाए दे रहे तो देखिए कितना भर कर यह आए तो इन बड़े फ्लावर्स को हम एमरिलीस बोलते हैं और यह जो है दक्षिन अफ्रीका का को गार्डन में भी जो है लगा कर रख सकते हैं और बहुत कम मेहनत में आपको बहुत अच्छे flowers इसमें देखने को मिलते हैं अभी मार्च का end चल रहा है हूँ दीखिये मार्च का end में इसमें कितने सुनद Cum starter flowers जो है आप हैं तो अलग-अलग इसकी वराइटी आपको देखने को मिलती हैं और बहुत यह हार्डी प्लांट है केरफी प्लांट है और लेकिन साल में सिर्फ एक बार खासकर मार्श या अप्रेल में मार्श के लाजँ प्रेल को अने ब्लावर्श आना शुरू होते हैं और बिल्कुल ट्रंपट शैप्ट जो है फ्लावर्श आपको इसमने देखने को मिलते बैठिये कितने सुंदर या influencer तो यह एक तरीके का जो है लिली जैसे रिलेटेड पौधा है आप देखिए यह पौधा है इसमें जो लीब्स है यह बिल्कुल फ्लाइट इसकी लीब्स आती है और इसके नीचे आप देखेंगे तो बल्ब बनता है यह मेरा प्लाइट जो है इस गमले में लगभग 12 से 15 साल इसमें हो गए है और देखें इसमें ही उगता जा रहा है और अपने ने बल्ब बनाता जा रहा है बहुत केरफ्री प्लाइट है मैं इसको इवन कोई जादा खाद नहीं देता और सिर्फ इसको पानी देता हूँ इतन है लेकिन सर्दी में दूप बिलकूल नहीं आती तो जयाके है कि एक केयर फ्री प्लावर थॉड़े हैं जैसे तो कीड़े की समस्या और ऐसी प्राब्लम इसमें बहुत ही कम देखने को मिलती है चले बात करते हैं कि इस बिम छोया है तो प्रोकिशन की बात करने तो प्रोकिशन दो तरीके से इसकी हो सकती है पहली propagation जो होती है वो होती है bulbs के तुरू आप देखिए कितने सारे पौदे जो है वो बनते जा रहे हैं नीचे ही इसके bulbs जो है उसके तुरू plantlets निकलते जाते हैं और उसको आप यूज कर सकते हैं नया पौधा बनाने के लिए दूसरा इसमें seeds भी लगते हैं जब अभी इसमें flowering over हो जाएगी तो यहाँ आप देखिए यह जो है यह fruit बन जाएगा और fruit बनने के बाद जो है इसमें fruit जो है जब सूखेगा तो उसमें आपको seeds दिखाई देंगे खासका black color के flat paper seeds होते हैं जिनको आप use कर सकते हैं propagation के लिए उसको आप लगा सकते हैं लेकिन जो plant seeds से आप उगाएंगे वो बहुत धीरे होगेगा पहले एक या दो leaves दिखाएंगे छोटी छोटी घास की तरह और उनको mature plant बनने में काफी time लग जागागा बेसिकली ज्यादा तर इसको जो है bulbs के थुरू जो है लगाया जाता है और इसकी बहुत सारी अलग-अलग varieties होती है flowering varieties होती है जिसमें अलग-अलग तरीके के shades market में available है apricot color भी आता है red आता है थोड़ा इससे dark red भी आता है इसके अलावा pink और इसके अलावा strited varieties भी आपको देखने को मिलती है जिसमें white की stripes जो है वो आपको देखने को मिलती है तो बहुत सारी varieties इसमें इस plant में जो है आ गई है देखे कितने सुन्दर ये trumpet shape flowers हैं चाहे साल में एक बार आते हों लेकिन जब आते हैं तो बहुत ही सुन्दर लगते हैं और garden की जो है शान बढ़ाते हैं तो अगर हम इसकी watering की बात कर लें विंटर्स में इस plant को watering बहुत कम चाहिए लेकिन जैसे ही summers आती है तब इनमें watering बढ़ाते जाहिए एक और चीज है अगर आप इसके bulbs को पूरे साल प्लांट को maintain नहीं करना चाहते हैं तो जैसे इसकी flowering over होती है तो उपर से इसको काट दीजे और नीचे से bulb जब इसके पत्ते सूख जाएं तो इसको store करके आप रख सकते हैं इसके अलावा market से आप जो bulb खरीद कर आते हैं उसको अगर आपने लगाना है तो February is the best time उस time इसको लगाते हैं और March में जब पहले leaves खिलेंगे और साथ में इसमें flowering spike जो होती है यह जो flowering stock जिसको हम बोलते हैं यह इसमें बहार निकलती है और इसमें flowers आपको देखने को मिलते हैं तो ऐसे ही सुन्दर plants को आप जरूर अपने garden में स्थान दीजिए और इसी तरीके से नई नई information के साथ में आगे भी आपके सामने प्रस्तुत होंगा तब तक बने रही है मेरे साथ में मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को जाद से जाद शेयर कीजिए धन्यवाद